जय हिंद। तो गाइज आज है तीस अप्रैल और आज के दिन yes bank के क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने वाले थे और रिजल्ट आ भी गए हैं। चलिए इस वीडियो में हम लोग फटाफट देख लेते हैं कि नतीजे कैसे आए हैं और उसके बाद हम लोग इस बात का गणित बैठाएंगे कि अब आगे yes bank का यानी कि इसके शेयर प्राइस का क्या होने वाला है, शेयर प्राइस ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। इस वीडियो में हम लोग जब क्वार्टर फोर के नतीजे देख लेंगे उसके बाद इस पर डिस्कस करेंगे। आइए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, yes bank के आज क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने वाले थे तीस अप्रैल के दिन। हम लोग ये बात पहले से जानते थे। आज के दिन इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है और यह मीटिंग सुबह दस बजे शुरू हुआ था, दो बजे तक चला, लगातार चार घंटा मीटिंग चला। उसके बाद इन लोगों ने क्वार्टर फोर के जो रिजल्ट आया उसको आ, सामने रखा और साथ में इसका सबमिशन सभी को कर दिया। अब चलिए हम लोग सीधे देखते हैं क्वार्टर फोर के नतीजे को कैसे आए हैं, समझेंगे। देखिए क्वार्टर फोर के नतीजों को बताने के लिए मैंने तीन कॉलम बनाया हुआ है। ये कॉलम क्वार्टर फोर के यानी कि जो आए हैं उसके लिए है और यह कॉलम पिछले पिछले क्वार्टर के नतीजों को बताने के लिए, और ये जो आप कॉलम देख रहे हैं पिछले साल के जो क्वार्टर फोर के रिजल्ट आए थे उसको बताने के लिए मैंने बताया है ताकि समझने में बातें आसानी हो, समझेंगे। सबसे पहले हम लोग इनकम की बात कर लेते हैं और यहाँ आप ध्यान देंगे कि यह सारे फिगर्स कंपनी की तरफ से, बैंक की तरफ से लाख में दिए गए हैं, तो हम लोग लाख में ही बात करेंगे। समझिए क्वार्टर फोर में yes bank को जो टोटल इनकम हुआ है वो हुआ है पाँच लाख सतासी हज़ार दो सौ साठ लाख का और ये पिछले अगर क्वार्टर में देखें तो ये हुआ था पाँच लाख छियासठ हज़ार चार सौ तैंतीस लाख का, यानी कि क्वार्टरली बेसिस पर हम देख रहे हैं बैंक का जो इनकम है बढ़ा है। और अगर पिछले साल के क्वार्टर फोर की बात करें तो उसमें देखेंगे इसको चार लाख सत्तर हज़ार आठ सौ बाईस लाख का इनकम प्राप्त हुआ था, यानी कि सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी अच्छा खासा इनकम इसको प्राप्त हुआ है। अब अगर खर्चे की बात करें तो देखिए क्वार्टर फोर में yes bank ने अपने बिजनेस पर, अपने अलग अलग कार्यों पर खर्च किया है पाँच लाख नौ हज़ार तीन सौ उनहत्तर लाख और जो कि पिछले क्वार्टर में था चार लाख तिरानवे हज़ार चार सौ चार लाख। और अगर साल भर पहले की बात करें तो साल भर पहले yes bank ने जो अपना टोटल खर्च किया था वो था चार लाख पैंसठ हज़ार तीन सौ बीस लाख। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे बैंक के इनकम बढ़े हैं सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी, ठीक उसी तरह बैंक के खर्चे भी बढ़े हैं सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी। लेकिन अच्छी बात यह है कि बैंक ने अपने खर्चे को अपने इनकम से कम रखा है, वरना इसका लॉस बढ़ता और प्रॉफिट कम होता। यहाँ वैसी बात नहीं है। अब बात करें पी ए टी, पी ए टी यानी कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनियों के पास बचता है, इसलिए इसको शुद्ध मुनाफा भी कहते हैं। तो देखिए क्वार्टर फोर में yes bank को जो टोटल मुनाफा हुआ है, शुद्ध मुनाफा, वो हुआ है सैंतीस हज़ार एक सौ अठासी लाख का। पिछले क्वार्टर में यह हुआ था छब्बीस हज़ार पाँच सौ छब्बीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर लाख का। तथा अगर साल भर पहले की बात करें, मार्च दो हज़ार इक्कीस के क्वार्टर का जो इसका रिजल्ट आया था उसमें इसको लॉस हुआ था, प्रॉफिट नहीं हुआ था। मार्च दो हज़ार इक्कीस के क्वार्टर में yes bank को माइनस तीन लाख उनासी हज़ार बानवे लाख का लॉस हुआ था। लेकिन इस बार बैंक ने शानदार प्रॉफिट गेन किया है सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी। खासकर सालाना स्तर पर देखें तो ज़बरदस्त इसको प्रॉफिट होते हुए दिख रहा है। अब बात करें एन पी ए की, किसी भी बैंक के लिए जो सबसे मेन चीज़ होता है एन पी ए होता है। एन पी ए कम होना चाहिए। एन पी ए का मतलब होता है नॉन परफॉर्मिंग असेट्स। इसको आसान भाषा में आपको बताऊं तो बैंक जो लोन देते हैं और अगर कोई कंपनी उस लोन को लोन को नहीं चुका पाती है, डिफॉल्टर घोषित हो जाती है, तो उसी को कहते हैं एन पी ए। तो किसी भी बैंक के लिए एन पी ए कम होना चाहिए, अच्छा होता है। हालांकि yes bank का एन पी ए अभी भी काफ़ी अधिक है, लेकिन यहाँ कम होते हुए दिख रहा है। तो देखेंगे क्वार्टर फोर में इसका एन पी ए जो है परसेंटेज के हिसाब से मैं लिखा हूँ चार पॉइंट फाइव थ्री परसेंट, पिछले क्वार्टर में था five five point two nine percent.
यानी कि क्वार्टरली स्तर पर भी एन पी ए कम हो रहा है। और अगर सालाना स्तर पर देखें तो पिछले साल के जो मार्च का इसका क्वार्टर फोर का रिजल्ट आया था उसमें इसका एन पी ए था पाँच पॉइंट आठ आठ परसेंट, यानी कि सालाना स्तर पर भी इसका एन पी ए कम हुआ है, तो ये अच्छी बात है। अब बात करें ई पी एस की, ई पी एस यानी कि अर्निंग पर शेयर, यह एक साल में एक शेयर पर कितना रुपया बढ़ा उसको बतलाता है। तो देखेंगे क्वार्टर फोर में yes bank का ई पी एस हुआ है जीरो पॉइंट वन फाइव, जो कि पिछले क्वार्टर में था जीरो पॉइंट वन वन। तो यहाँ देख रहे हैं क्वार्टरली स्तर पर थोड़ा सा बढ़ा है, थोड़ा सा ही बढ़ा है लेकिन बढ़ा है, जबकि आप पिछले साल देखेंगे उसमें यह निगेटिव में था minus one point five one पर minus one point five one rupees इसको कहते हैं। लेकिन यहाँ से देखेंगे तो इस बार जो इसका ई पी एस हुआ है काफ़ी अच्छा हुआ। सबसे पहले तो निगेटिव से बाहर आ गया और निगेटिव से बाहर आने के बाद पॉजिटिव में आ गया है तथा पिछले क्वार्टर के मुकाबले भी बेहतरी हुआ है। तो अगर ओवरऑल बात करें तो yes bank के नतीजे काफ़ी शानदार निकल कर आए हैं। लेकिन हो सकता है कि मंडे के दिन जब मार्केट ओपन हो तो इसके शेयर प्राइस में थोड़ा सा डाउनफॉल देखने को मिले, लेकिन उससे डरना घबराना नहीं है। होता यह है कि जब भी किसी बैंक या कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट अच्छे आते हैं तो ऑपरेटर्स सामान्यतः उसके शेयर प्राइस को लेकर डाउन जाते हैं और निचले लेवल पर बाई करते हैं और फिर ऊपर ले जाकर अपना प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। तो ये सब चलता रहता है, इससे डरना घबराना नहीं है। यदि आप yes bank के शेयर होल्डर्स हैं तो लंबे समय के लिए इसमें बने रहिए। कंपनी यह बैंक अपने आप को धीरे धीरे बाउंस बैक कर रहा है और बहुत जल्द यह अपने पिछले लेवल पर जहाँ इसका शेयर प्राइस हुआ करता था वहाँ तक जाते हुए दिख सकता है। थोड़ा समय दीजिए, बाकी सब ठीक है। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आई होगी, जानकारी अच्छी लगी होगी। मन में कोई भी सवाल या कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट में जरूर पूछिए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। पर्सनली मुझसे जुड़ कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं, वहाँ शेयर बाजार से संबंधित प्रतिदिन का अपडेट आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।